ज्यादा पापी कौन, विक्रम और बेताल की चौथी कहानी, भोगवती नाम की एक नगरी थी, उसमें राजा रूपसेन राज करता था, उसके पास चिंतामणी नाम का एक तोता था, एक दिन राजा ने उससे पूछा, हमारा विवाह किस के साथ होगा, तोते ने कहा, मगध के देश की राजकन्या के पास एक मैना थी, उसका नाम था मदन मंजरी, एक दिन राजकन्या ने उससे पूछा, कि मेरा विवाह किस के साथ होगा, तो उसने कह दिया, कि भोगवती नगर के राजा रूपसेन के साथ, इसके बाद दोनों का विवाह हो गया, राणी के साथ उसकी मैना भी आ गई राजा राणी ने तोता मैना का विवाह करके उन्हें एक पिंजरे में रख दिया एक दिन की बात है कि तोता मैना में बहस हो गई मैना ने कहा आदमी बड़ा पापी दगाबाज और अधर्मी होता है तभी तोते ने कहा स्त्री जूठी लालची और हत्य प्यारी होती है दोनों का जगड़ा बढ़ गया तो राजा ने कहा क्या बात है तुम आपस में लड़कियों रहे हो मैना ने कहा महराज मर्द बड़े बुरे होते हैं इसके बाद मैना ने एक कहानी सुनाई इलापुर नगर में महाधन नाम का एक सेठ रहता था विवाह के बहुत दिनों के बाद उसके घर एक लड़का पैदा हुआ सेठ ने उसका बड़ी अच्छी तरह से लालन पालन किया पर लड़का बड़ा होकर जुआ खेलने लगा इस बीच सेठ मर गया लड़के ने अपना सारा धन जुए में खो दिया जब पास में कुछ न बचा तो वह नगर छोड़कर चंद्रपुरी नामक नगरी में जा पहुँचा वहां हेम गुप्त नाम का साहुकार रहता था उसके पास जाकर उसने अपने पिता का परिचे दिया और कहा कि मैं जहाज लेकर सौदागरी करने गया था माल बेचा धन कमाया लेकिन लोटते में समुद में ऐसा तूफान आया कि जहाज डूब गया और मैं जैसे तैसे बच कर यहां आ गया उस सेठ की एक लड़की थी रतनावती सेठ को बड़ी खुशी हुई कि घर बैठे इतना अच्छा लड़का मिल गया उसने उस लड़के को अपने घर में रख लिया और कुछ दिन परता था वहां आकर लड़के ने स्त्री से कहा यहां बहुत खत्रा है एक काम करो तुम अपने गहने उतार कर मेरी कमर में बांध दो लड़की ने ऐसा ही किया इसके बाद लड़के ने कहारों को धन देकर डोले को वापस करा दिया और दासी को मार कर कुए में डाल दिया फिर स्त्री को भी कुएं में पटक कर आगे बढ़ गया। स्त्री रोने लगी। एक मुसाफिर उधर जा रहा था। जंगल में रोने की आवाज सुनकर वह वहां आया, उसे कुएं से निकाल कर उसके घर पहुँचा दिया। स्त्री ने घर जाकर माबाप से कह दिया कि रास्ते में चोरों ने हमारे गहने छीन लिये और दासी को मार कर मुझे कुएं में डखेल कर भाग गये। बाप ने उसे प्यार से समझाया और कहा कि तू चिंता मत कर। तेरा स्वामी जीवित होगा और किसी दिन आ जाएगा। उधर वह लड़का जेवर लेकर शहर पहुँचा। उसे तो जुए की लट लगी थी। वह सारे गहने जुए में हार गया। उसकी बुरी हालत हुई तो वह यह बहाना बना कर कि उसके लड़का हुआ है। फिर अपनी ससुराल चला। वह पहुचते ही सबसे पहले उसकी स्त्री मिली। वह बड़ी खुश हुई। उसने पती से कहा। आप कोई चिंता न करे। मैंने यहां आकर दूसरी ही बात कही है। जो कहा था वह उसने बता दिया। सेथ अपने जमाई से मिलकर बड़े प्रसन्न हुए और उन्होंने उस सब मैंने अपनी आँखों से देखा। ऐसा पापी होता है आदमी। राजा ने तोते से कहा। अब तुम बताओ किस तरीक्यों बुरी होती है। इस पर तोते ने यह कहानी सुनाई। कंचनपुर में सागरदत्त नाम का एक सेथ रहता था। उसका श्रीदत्त नाम का एक ल बारह बरस हो गए और वह ना आया तो जैश्री व्याकुल होने लगी। एक दिन वह अपनी अटारी पर खड़ी थी कि एक आदमी उसे दिखाई दिया। उसे देखते ही वह उस पर मोहित हो गई। उसने उसे अपनी सखी के घर बुलवा लिया। रात होते ही वह उस सखी के घर चली जाती। और रात भर वहां रहकर दिन निकलने से पहले ही लोट आती। इस तरह बहुत दिन बीट गए। इस बीच एक दिन उसका पती पर देश से लोट आया। स्त्री बड़ी दुखी हुई। अब वह क्या करे। पती हारा ठका था। जल्दी ही उसकी आँख गया। संयोग से उस आदमी को साप ने काट लिया था और वह मरा पड़ा था। स्त्री ने समझा सो रहा है। वहीं आगन में पीपल का एक पेड़ था जिस पर एक पिशाच बैठा यह सब चीज देख रहा था। उसने उस आदमी के शरीर में प्रवेश करके उस स्त्री की नाक काट ली और फिर उस आदमी की देह से निकल कर पेड़ पर जा बैठा। स्त्री रोती हुई अपनी सहेली के पास गई। सहेली ने कहा कि तुम अपने पती के पास जाओ और वहां बैठ कर रोने लगो। कोई पूछे तो कह देना कि पती ने नाक काट ली है। उसने ऐस ले गया। लड़की की हालत देखकर राजा को बड़ा गुसा आया। उसने कहा इस आदमी को सूली पर लटका दो वह चोर वहां खड़ा था। जब उसने देखा कि एक बेकसूर आदमी को सूली पर लटकाया जा रहा है तो उसने राजा के सामने जाकर सब हाल सच सच बता दिया, बोला, अगर मेरी बात का विश्वास न हो तो जा कर देख लीजिए, उस आदमी के मुह में स्त्री की नाक है, राजा ने दिखवाया तो बात सच निकली, इतना कहकर तोता बोला, हे राजा, स्त्रियाओं ऐसी होती हैं, राजा ने उस स्त्री का सिर मुढ़वा कर, बेताल ने पूछा, कैसे, राजा ने कहा, मर्द कैसा ही दुष्ठ हो, उसे धर्म का थोड़ा बहुत विचार रहता ही है, स्त्री को नहीं रहता, इसलिए वह अधिक पापिन है, राजा के इतना कहते ही बेताल फिर पेड़ पर जा लटका, राजा लोट कर गया, और उसे प पोर्ट कीजिए, धन्यवाद